आप सभी का मंगल हो, नमस्कार। मैं यहाँ पर जो विषय उठा रहा हूँ है तो ज्वलंत विषय और आज कहीं पुराने टाइम से चला रहा है, लेकिन सबसे बड़ी बात है सर्विस मैन वुमेन के लिए। जो स्त्री पुरुष सर्विस करते हैं और सर्विस करते करते वो क्या कहते हैं, भारी लोन उठा ले लेते हैं रिश्तेदारों से भी, परिचितों से भी, और साथ में क्या कहते हैं, जगह बैंकों से, जगह जगह से जितनी फाइनेंस कंपनी आती है, और लोन लेके वो अपने सपनों के साकार करते हैं मकान बनाने में। बस बात मुद्दा यही है, पर यही एक इसी पे टॉपिक पे बात है। अब वो मकान बनाने में या फ्लैट लेने में या क्या कहते हैं मकान खरीदने में, मतलब अपने रहने के लिए जो भी कुछ, उसमें भारी मात्रा में पैसा लगा देते हैं, ह्यूज क्वांटिटी में ह्यूज अमाउंट लगा देते हैं। और वो अमाउंट इतना बड़ा होता है तब तो सोचते नहीं, तब तो एक बार देखी जाएगी और ये उनको और भी कोई आए बाएं हो जाएगा, लेकिन बाद में मालूम पड़ता है भाई गड़बड़ा गए, परिवार वाले भी साथ नहीं दे रहे और लोगों ने मुंह फेर रखा है कि उनसे तो आपने पहले ही लोन ले रखा है, अब क्या करोगे, और अब आप कुछ ले भी लोगे इतना बड़ा अमाउंट देगा कौन। मतलब कुल मिलाकर क्या पूर्णतया असहाय हो गए, हेल्पलेस हो गए हैं पूर्णतया, सब तरह से आपने हाथ पांव मारने के बाद, पूरा दिमाग दौड़ाने के बाद बिल्कुल एकदम से उदास हो गए हैं, हताश हो गए हैं, निराश हो गए हैं, ठीक है ना। और जीवन में जो सुख सुविधाएं थी जो बच्चों को मिली थी उसमें कटौती हो गई, आपका भी जीवन बड़ा कलह एक अशांत हो गया, परिवार में कलह होने लग गया। तो उसका हल क्या है? हल केवल एक ही है आपके पास, क्योंकि आमतौर पर भारतीयों की एक टेंडेंसी है कि वो अपनी और एसेट्स को बचा के रखते हैं। वो सोचते हैं इधर उधर से रोग आके पीट पाट के थोड़ा सा अपना चला लो, किस तरह धकता जाएगा करता जाएगा, अपने और एसेट्स को बचा के रखते हैं, मतलब अचल संपत्ति को नहीं। उस सॉलिड क्या कहते हैं आपकी जो एसेट्स है उसको बचाना नहीं है, उसको आप तुरंत सेल करो और सेल करके लोन चुकाओ, सबका लोन दो, पहली बात तो ये है। दूसरी चीज़ है, या फिर उसकी वैल्यू उतनी लगती तो ही बेचो ताकि आपका लोन हल्का हो, ये सबसे बड़ी बात है कि आप चैन से सो, आराम से मतलब रहो। दूसरी चीज़ इसमें यह आती है, या फिर आपका कुछ भी नहीं है, एसेट्स भी नहीं, एक्स्ट्रा कुछ नहीं, हर तरह से आप है, तो फिर आपने जिस चीज़ के लोन लिया उसको बेचो भाई। अगर मकान बनाया तीन चार मंजिल तो फ्लोरिंग करके बेच दो, और अगर आपने डायरेक्ट खाली एक या दो मंजिल ही रखी हुई है, या वैसे ही क्या कहते हैं मतलब ग्राउंड फ्लोर बहुत थोड़ा बहुत फर्स्ट फ्लोर या फ्लैट ले रखा है, तो फिर उसको बेचना पड़ेगा, और कोई तरीका नहीं है। बहुत बड़ा प्लॉट है, मकान है, तो उसका आधा हिस्सा बेचो, मतलब कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। और नहीं तो आपका जो मन लगा जी मैंने एक एक ईंट अपनी मेहनत से करी है, जोड़ी है, वो लगाई है, मेरे सपनों का संसार, तो भाई सपने के संसार में आपकी इतनी बड़ी भूल चूक ने पूरे परिवार को अशांत कर दिया, संतापित कर दिया। आप अभी भी जिद पकड़े बैठे हैं।
आप एक सर्विस मैन है, कौन सा आप कहाँ से आप करके लाएंगे, आप बताओ। आप आप साइड में कुछ छोटा मोटा बिजनेस कर लें तो भी क्या होगा, आप ये बताइए आप। तो इसीलिए आप समझदारी से काम तो ले लो, या बच्चों को तड़फाते रहो कई साल तक, ठीक है, कहते हैं ना दिन एक समान नहीं रहते, लेकिन कई साल तक अगर बच्चे तड़प गए तो क्या पार पड़ेगी बताइए आप। क्योंकि आपका लोन तो चार पाँच साल से पहले तो उतरेगा नहीं, कम से कम उससे ऊपर भी समय लग सकता तो फिर तो इसीलिए इस चीज़ के मोह छोड़ दीजिए। ये मेरे सपनों का संसार है भाई, फिर बन जाए कोई नहीं, लेकिन एक बार तो आपको ठोकर लग गई ना, अब इसको छोड़िए आप। मंगल कामनाएं, नमस्कार। हाँ ठीक है, हमें फिर भी भगवान का जाप करते रहना चाहिए, पाठ करते रहना चाहिए, हवन करते रहना चाहिए, जिससे कहीं ना कहीं हमें सफलता मिले, कोई दशा दिशा मिले, कोई मार्गदर्शन मिले, ठीक है। लेकिन सूझ कहते हैं अपनी मदद जो व्यक्ति स्वयं करता है उसकी भगवान भी करते हैं। तो आपको भी ये सूझबूझ से काम लेना चाहिए, बजाय ना कि समय खाली टालने का काम करें और लोगों से सुनते रहें, करते रहें, परिवार वाले संतापित होते रहे और आप भी संतापित होकर डिप्रेशन में हो। मंगल कामना, नमस्कार।